काम के लिए नौकर भेज दूं क्या?
कोई जरूरत नहीं, बस बड़ी बड़ी बातें करना जानते हैं आप।
शेवंता, हम्म, तुम कहो तो तुम्हारे घर में मैं नौकर बन के रह जाऊं।
उसकी कोई जरूरत नहीं।
मुझे भी अच्छा नहीं लगता कि कोई मुझसे पराये जैसा व्यवहार करे। क्या हुआ शेवंता, कितना गुस्सा?
तो क्या करूं और मैं? मेरी जिंदगी ऐसी ही बीत जाएगी। एक तरफ मेरे पति हैं जिन्होंने जिंदगी भर मुझे कष्ट दिए हैं, और एक तरफ आप हैं मुझे फूलों की तरह रखते हैं, प्यार देते हैं, पर आगे क्या? अन्ना, एक बात कहूं, गुस्सा आएगा आपको, पर आगे से ये सब मुझसे नहीं होगा। हमारा यूं मिलना नहीं, मतलब एक गांव में भले ही हम रहते हों, पर आज नहीं तो कल मेरे पति रिटायर होंगे ही। उसके बाद क्या? हमारे पास तो एक इंच जमीन भी नहीं है इस गांव में। फिर ये जहां ले जाएंगे वहां जाना होगा।
उसकी कोई जरूरत नहीं। आज ही तेरे नाम जमीन करता हूं, बड़ा बंगला बनाना। अब तो खुश?
हाँ हाँ।
शेवंता, इस गांव में तुझे किसी बात की कमी नहीं होने दूंगा, और जब तक मैं हूं तुझे कहीं जाने भी नहीं दूंगा।
नाइक का वंश निर्वंश नहीं होने दूंगा। जो होना है होने दो।
क्यों जी, कहां गए थे इतनी रात को? क्या पूछ रही हूं मैं?
आ, मैं वो पीछे वाली जमीन पर गया था।
शोभा, ले भभूति का पानी पी।
ओ, लीजिए।
क्या है ये?
अरे किसी बाहर वाले की नजर न लगे इसीलिए ये भभूति मिला पानी पीने के लिए कहा है।
तुम ले लो, बाकी बचा हुआ ग्लास में मैं ले लूंगा।
अच्छा, ये क्या कैरी का पन्ना है? लाओ, हाथ करो आगे।
अरे अ, अ, रहने दो, अ, अ, बाद में।
आबा, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? बाकी और कुछ करने के लिए कह रहे हैं क्या हम आपसे? अभी इतना कर लीजिए।
रहने दो शोभा।
पहले हाथ करिए आगे।
आ,
कीजिए, कह रही हूं ना, कीजिए।
आ, आ,
सब भूल गए क्या? अरे दाया हाथ आगे करिए।
रहने दो।
क्यों रहने दूं? दो हाथ कीजिए, हाथ आगे कीजिए, दिखाइए।
आ, आ, अरे
अरे ये क्या कर लिया आपने?
आ, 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 कुछ नहीं, छिल गया है।
छिल गया? झूठ बोल रहे हैं। जला हुआ दिख रहा है। सुबह से चूल्हे की तरफ भी नहीं गए हैं। क्या हुआ है ये? कहाँ गए थे आप?
परेशान होने वाली कोई बात नहीं है।
मैं सब जानती हूँ, पर कह देती हूँ, बेटा गवाया है मैंने, पर इस उपाय में कुछ अड़ंगा डाला आपने तो हम दोनों गले में फंदा डाल लेंगे, फिर रहो आप अकेले।
अरे क्या बोल रही हो तुम?
आई, कल अभिराम भैया सोए थे ना?
हाँ सोया होगा। क्यों री, अभिराम का क्या?
कुछ नहीं, कल रात को मेरी नींद खुली, क्या हुआ पता नहीं। मैंने दरवाजे की तरफ देखा तो अभिराम भैया वहां खड़े थे।
अरे सपना देखा होगा तूने।
नहीं, सच में कुछ बोल नहीं रहे थे, एकटक देख रहे थे। उन्हें ऐसे अचानक देखा तो मैं डर गई थी। उनकी आंखें कुछ कह रही थी, मुझे ही घूर रहे थे।
आई, डिब्बा भर दिया?
हाँ अभिरामा, कल रात को तू नींद से उठा था?
हम्म, कल रात को नहीं आई, मुझे कुछ याद नहीं है। क्या हुआ?
आ, नहीं कुछ नहीं, डिब्बा खा लेना। हाँ
हाँ।
अभिरामा, दो दिन हो गए तू स्कूल से घर अंधेरा होने पर आता है। क्या हुआ, कहाँ रह जाता है तू?
नहीं तो आई, हमेशा टाइम से तो आ जाता हूँ।
अच्छा अभिराम भैया, आप जल्दी जाओ स्कूल, नहीं तो देर हो जाएगी।
आता हूँ।
अन्ना, तुमने निर्णय कर लिया है ना?
हाँ।
ठीक है। वो बंजर जमीन के कागजात मैंने बना लिए हैं। वो जमीन किसके नाम पे करनी है?
पाटनकर भाई।
कौन?
कुमुदिनी पाटनकर।
अन्ना क्या है ये, क्या कर रहे हो?
रघु, मेरा निर्णय मेरा होता है, उसमें कोई दखल दे मुझे अच्छा नहीं लगता। आज तक ये समझाने की नौबत नहीं आई और आने भी मत देना, नहीं तो मेरे समझाने का तरीका तुझे अच्छे से पता है।
रघु, अन्ना ने निर्णय कर लिया है तो हम उसमें क्यों दखल दें? पर अन्ना,
हम्म
दोस्त के नाते एक सलाह दूं? हमें तुम्हारी जैसी चिंता होती है वैसे ही पाटणकर family की भी चिंता होती है। अब ये जो जमीन तुम उनके नाम करने चले हो, उसका इतिहास पूरा गांव जानता है। आज तक उस जमीन के लिए कोई खरीदार आया क्या? वहां कभी कोई पैदावार हुई है क्या? नहीं ना। और उसकी वजह क्या है ये भी तुम अच्छे से जानते हो।
वही तो, अमंगल जमीन है वो, किसी को फलने वाली नहीं। नायक परिवार को फली है क्या? नहीं। उस जमीन पर उस माता का वास है, वंश के वंश को खा जाएगी। उसके आड़े मत आना, पाटनकर को तकलीफ होगी।
नहीं होगी।
अन्ना,
साइन लो।
ये लो, रुको।
नहीं नहीं, तुम्हारे जैसे चालाक तुम ही हो, मैं अच्छे से जानता हूँ। तुम उसे ऐसे ही ये जमीन नहीं मिलने दोगे। नकली कागज बना के दिए ना?
असली कागजात दिए हैं।
अरे मतलब ये जमीन उसके नाम हो गई। पर नेने,
ये पेपर पाटणकर बाई के हाथों में जाने वाले हैं। वो औरत होशियार है, पढ़ी लिखी है।
हम्म,
ये प्रकरण हमें घातक साबित हो सकता है।
तो फिर आगे?
शायद अब हमें जमीन पर पानी छोड़ना होगा।
पाटनकर भाभी हैं क्या घर में?
दरवाजा खोला है, आइए अंदर आइए।
ऐसे अंदर जाने की जरूरत नहीं है।
पानी लेने गई थी।
अपने हाथों से पिलाओगी तो पानी अमृत हो जाएगा।
अच्छा लीजिए। बाहर गए थे?
हाँ।
कुछ काम था?
हाँ,
कैसा काम?
नेने के पास गया था।
जमीन से जुड़ा कोई काम था?
तुम्हें दिया हुआ वचन कभी तोड़ा है?
मतलब किस वादे की बात कर रहे हैं आप?
तुझे कहीं जाने की जरूरत नहीं। तुझे जो भी करना है इसी गांव में रहकर करेगी। इसी गांव में घर बांधोगी।
जमीन?
हम्म,
अर्णा, आप कितना करते हैं मेरे लिए।
ये तो कुछ नहीं, इस जमीन पर बंगला बना दूंगा।
नहीं अर्णा, मुझे किसी जमीन की जरूरत नहीं।
पर शेवंता,
अरे मैंने कहा ना आपसे, इनकी इजाजत। अरे देखिए ये आ गए। इनकी इजाजत के बगैर मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी। मुझे पता है ये आपकी पेपर्स नहीं लेते, इसीलिए आप मुझे लाकर दे रहे हैं। अरे अर्णा, कैसे पैसे चुकाएंगे हम इस जमीन के? पर एक बात कह देती हूँ अर्णा, इनकी मर्जी के खिलाफ कुछ भी नहीं।
अन्ना, पहले ही आप हमारे लिए इतना कुछ कर चुके हैं, अब ये सब करने की क्या जरूरत थी?
अरे पैसे देकर तो क्या, फोकट में देंगे तब भी हम नहीं लेंगे।
कुमुदिनी,
अजी आपको मंजूर नहीं है तो मुझे भी नहीं। फिर चाहे कोई कितनी भी हमारी मदद क्यों ना करना चाहे, तब भी नहीं।
अन्ना माफ कीजिएगा, पर हम ये नहीं ले पाएंगे।
अरे बच्चों रुको जरा। अभिराम भैया तुम्हारी कक्षा में है ना?
हाँ, हमारी कक्षा में है।
तो वो पीछे रह गए हैं क्या?
हमको क्या मालूम।
अरे रोज तो तुम लोगों के साथ ही आता है घर।
रोज आता था पर आजकल नहीं आता।
क्यों,
पता नहीं, पर तीन दिनों से ऐसा ही कर रहा है।
कहाँ गए होंगे फिर?
होगा उधर बंजर जमीन की ओर।
बंजर जमीन की ओर?
हम्म।
बंजर जमीन के पास है।
ऐसा क्या है उस जमीन पर?
अरे वहां एक औरत ने अपने मरे हुए बच्चे को गोद में लेकर खुदकुशी कर ली और लोगों ने उसी जमीन में उसे गाड़ दिया। अभद्र है वो जमीन।
निर्वंश माता, आज तीसरा दिन है, हमारी सहायता कर दे। तुझे बच्चा चाहिए ना तेरा, देती हूँ मैं। वंश को तेरे गोद में सुला दूंगी, उसे तू बढ़ने मत देना।
अभी रामा आ गया? आजा बेटा, आजा आजा आजा, बैठ यहाँ, बैठ ना। रजा, तेरी वजह से ये सब पार लग रहा है। तेरे घर ने हमें बर्बाद किया, पर तू हमारे साथ खड़ा है।
वो सिर्फ मैं जो कहता हूं वही सुनता है। उसे भी पता नहीं कि वो क्या कर रहा है। उसे बांध के रखा है मैंने। आज तीसरा दिया जलाया है। अब ये गुड़िया इसके हाथों उसकी गोदी में रखी तो आपके मन में जो है वैसा ही होगा।
काली शक्ति, मैंने जो कहा तू अब तक करता आया है, बस केवल आज का दिन, फिर तेरे सारे बंधन खोल दूंगा। जैसा कहूं वैसा करेगा ना?
हाँ।
आज तीसरा मान देना है, उसका हिस्सा उसे दो। ले, निर्वंश करेगा अन्ना नाइक के परिवार को।
हाँ।
ये गुड़िया इसकी गोद में रख दी तो अन्ना नाइक का परिवार निर्वंश हो जाएगा। वंश का दिया नहीं जलेगा उस घर में।
रख राजा रख, उस अन्ना नायक का सत्यानाश उसी के बच्चे के हाथों होगी। निर्वंश कर दे परिवार को।
बाबू का ध्यान रखना होगा।
अभिराम भैया, ये कैसे आई यहाँ पर?
विघ्न डाल दिया कार्य में।
विघ्न तो डालूंगी ही। अन्ना नायक के खानदान की तरफ आंख उठाकर देखा ना तो आंखें फोड़ डालूंगी मैं।
जान ले लूंगी सबकी। अन्ना नायक की बहू हूँ, प्यार करोगे तो अपनी सास की तरह दुलार करूंगी, और अगर आड़े आए तो ससुर की तरह चीर डालूंगी, पर चुप नहीं बैठूंगी।
अरे क्या कर रही है? रुक!
छोड़ो मुझे, छोड़ो,
हाँ? हाँ? तू विघ्न डालेगी? हाँ? हाँ? अभी तक जो कुछ किया है मैंने वो सब मिट्टी में मिलाएगी तू? तुझे क्या लगा, क्या समझती क्या है तू? आज भी वैसा कर पाएगी? ए, कस के पकड़ इसको।
छोड़ो मुझे, छोड़ो। अभिराम भैया,
तुम्हारे सुनने वाला नहीं है वो, अब हमारे वश में है वो। हम जो कहेंगे वही करेगा वो।
अच्छा हुआ आई, देख आज तेरा देवर ही तेरे वंश का नाश करेगा।
अभिरामा, रख दो गुड़िया उसकी गोद में।
सरिता भाभी आ गई, अभी भाऊ भी आ गए। आओ।
चप्पल उतारो,
चप्पल निकालो। चलो।
छोड़ो मुझे।
चलो मेरे साथ, आओ, चलो अंदर।
अभी भाऊ, अभी भाऊ,
क्या रे, क्या हुआ पांडु?
माई आ गए, आ गए,
कौन आया?
अभी भाऊ आ गए।
क्या मेरा मेरा अभिराम आ गया?
अकेले नहीं, भाभी लेकर आई है अभी भाऊ को, अंदर गई है।
ये गुड़िया इसकी गोद में रख दी तो अन्ना नाइक का परिवार निर्वंश हो जाएगा। वंश का दिया नहीं जलेगा उस घर में।
आपको पता भी है क्या कि आप क्या कर रहे थे? क्या हो जाता आपके हाथों? अच्छे नहीं है वो लोग। मुझसे भी ये करा रहे थे, मैंने छोड़ दिया, पर आप उनकी चंगुल में मत फंसो।
क्या हुआ भाभी?
अभिराम भैया,
सरिता भाभी ने ऐसे हाथ पकड़ा था, खींच खींच कर अंदर ले गई, हाथ नहीं छोड़ा था।
आई, क्या हुआ?
हम्म,
आया क्या अभिराम?
सरिता उसे लेकर तो आई, पर वो कहाँ गया था कुछ पता नहीं चला रे।
सरिता, सरिता!
अरे दत्ता, क्या हुआ?
नाना, पहले ही दिमाग को तकलीफ कम है क्या, और उसमें ये अभिराम कहाँ चला जाता है कुछ पता नहीं चलता।
हाँ।
आई, मैं देखता हूं।
हम्म,
हम्म।
सरिता क्या हुआ री? पांडु कह रहा था तू अभिराम को पकड़ कर ले आई।
सरिता, कहाँ गया था वो? क्या हुआ अभिराम के साथ?
कुछ भी अच्छा करने जाओ तो विघ्न तो खड़े होते ही हैं। सारा किया धरा पानी में गया।
क्या हुआ? नहीं हुई ना विधि? मैं तो पहले ही कह रहा था।
अच्छा, ये सब आपकी वजह से ही हुआ है।
अब इसमें मेरी क्या गलती है? अरे इतना सब कुछ हुआ फिर भी तुझे अक्ल क्यों नहीं आई? अरे बच्ची, हमारा बेटा चला गया, अब उस आने वाले बच्चे की क्या गलती है? ये सब जो कुछ तुम कर रही हो ना, उसके बदले जो कुछ हुआ या जो कुछ किया उसके लिए भगवान से माफी मांगो। कम से कम आगे तो भला होगा।
क्या भला होना बाकी रहा है?
अरे ये बुरा क्यों हुआ ये तो पता चलेगा।
जो कुछ बुरा किया है वो मैंने किया है, उस अन्ना ने कुछ बुरा नहीं किया है।
अन्ना की गलती है, मैं ना नहीं कहता, पर अन्ना का सारा गुस्सा तुम उस घर पे क्यों निकाल रही हो? तुझे बहुत समझाया पर तुझे तो समझ में ही नहीं आता।
मैं नहीं समझूंगी, मेरे इतना उसने नहीं भोगा है। मैं नहीं चुप बैठूंगी, मेरी हाय लगेगी उसके वंश को। वंश जन्म लेने वाला है ना, आने दो, देखना उस सरिता के पेट से पत्थर जन्मेगा, पत्थर।
क्या हुआ? ऐसे क्यों देख रहे हो मेरी तरफ?
अभी भाऊ, तुम ना बंजर जमीन के पास।
भाभी, वो क्या बोल रहा है?
कुछ नहीं।
कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं।
आई, मुझे भूख लगी है, बहुत भूख लगी है, मुझे बहुत खाना दो ना।
सरिता, इसे खाना परोस। अब मैं देखती हूँ ये सब क्या चल रहा है।
आई, आई।
हे दत्ता, अरे कहाँ जा रही है देखो जरा।
आबा, ओ आबा।
इंदु,
इंदु, क्यों आई हो मेरे दरवाजे पर?
तेरी करतूत मुझे तेरे दरवाजे पर ले आई।
इंदु,
आबा, आबा,
हमसे गलती हुई, हमसे गलती हुई,
आबा, हमारे रिश्ते का सम्मान करती हूँ मैं। आपका ऐसा मेरे पैर पड़ना मुझे अच्छा नहीं लगता।
पर इन लोगों से जो पाप है उसका प्रायश्चित तो करना ही पड़ेगा। फिर ऐसा नहीं होगा, मैं वचन देता हूं तुझे।
आबा, आपके वचन की इस घर में कितनी कीमत है ये मैं जानती हूँ। आबा, आप ऐसे मत बैठिए।
बड़ी भूल हुई, अब आगे से ऐसा नहीं होगा। अगर ऐसा कुछ हुआ तो मेरी जान ले लेना, पर इसे इसकी सजा मत देना।
हम सबके दुख से तेरा दुख पहाड़ जितना है ये मैं जानती हूँ, पर तू जो कर रही है ना वो उपाय नहीं है रे। काशी जैसा तेरा पति था वैसा ही वो मेरा बेटा भी था। उसका सूतक रखा था मैंने। उसके जाने के बाद मुझ पर क्या बीती ये मैं ही जानती हूँ। अरे ऐसे क्लेश करके क्या मिलेगा? किसका भला होने वाला था? हाँ, मन को शांत करने के लिए जो कुछ भी किया है ना, उसमें नायकों के सारे रिश्ते झुलस गए रे। एक घर के दो घर हो गए। इसने मेरे साथ क्या किया, उसने मेरे साथ क्या किया, ऐसे दूसरों पर उंगलियां उठाने से पहले मैंने क्या किया, मैं क्या करने वाली हूँ, इसके बारे में किसी ने सोचा ही नहीं। मेरे पति ने भी नहीं और तेरी सास ने भी नहीं।
उससे क्या हासिल हुआ? एक जान चली गई घर की, पर कितने रिश्ते टूट गए। मेरा बेटा चला गया मुझसे दूर, तेरा पति तुझसे दूर चला गया। ये अब अगर ऐसा ही चलता रहा तो पता नहीं और कितने रिश्ते नाते खो बैठेंगे हम लोग। अरे कितना चाहिए ये बाड़ा, गहने, पैसे, जमीन, क्या करेंगे हम लोग, क्या करेंगे? कहते हैं औरतें घर तोड़ती हैं, पर घर जोड़ना, रिश्तों को जोड़ना मुश्किल है, पर वो काम भी औरत ही करती है। इसलिए कह रही हूँ, सास के नक्शे कदम पर मत चलना। अरे उसके बहुत पाप सीने में दबाए हैं मैंने। अगर फिर से मेरे रास्ते में आई ना तो याद रखना।
माधव भैया, जल्दी मुंबई से यहाँ वापस आओ। सब मुझसे बुरा बर्ताव कर रहे हैं। छाया दीदी तो पहले से ही मुझसे बुरा बर्ताव करती थी। हाँ, नहीं तो ऐसा करो, तुम मुझे अपने साथ मुंबई ले चलो।
क्या लिख रहा है?
कुछ नहीं।
पढ़ पढ़ कहा ना।
माधव भैया, मुंबई से जल्दी आओ। यहाँ सब मुझसे बु, बु, बुरा बर्ताव।
चल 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 नीचे चल।
खड़ा हो यहां, खड़ा रहे। इंदु, इंदु, कहां इंदु?
मैं मैं बुलाता हूँ।
इंदु,
बुलाया मुझे आपने, क्या हुआ?
ये पूछने की तेरी हिम्मत कैसे हुई? इस घर में क्या हो रहा है क्या नहीं, तू कुछ नहीं जानती।
बाबा, क्या हुआ है? अभिराम ने कुछ किया क्या?
ये क्या है? क्या है ये? बता, क्या है ये?
मैं माधव भैया को चिट्ठी लिख रहा था।
जिससे मैंने अपना नाता तोड़ा, जिसके लिए इस घर के दरवाजे बंद किए, उसके लिए तू चिट्ठी लिख रहा है? हाँ? तेरी हिम्मत कैसे हुई? बता, हिम्मत कैसे हुई तेरी? क्या पूछ रहा हूं मैं, तेरी हिम्मत कैसे हुई? तेरी वजह से तू फुसलाती है इसे, मेरे विरुद्ध मोर्चा खोल रही है। पहले उस बड़े को फुसलाया, तेरी वजह से वो जिंदा गया, वरना तेरी गोद में उसका मुर्दा सुलाता। तूने उसे बचाया, अब ये उसे चिट्ठी लिख रहा है, ये सब भी तेरी ही कारस्तानी है।
आई ने मुझे नहीं कहा था, मैं ही लिख रहा था।
तुझे इसीलिए पढ़ा रहा हूं। हाँ, मेरे विरुद्ध जाने वालों का अंजाम क्या होता है ये पूछ तेरी मां से या पूछ तेरे दादा से, पूछ उससे। बेटा होगा फिर भी गला घोट सकता हूं।
अन्ना मत कर
अरे बाबा ऐसा मत करो, बाबा छोड़ दीजिए उसे।
दोबारा ऐसा हुआ तो सबके मुर्दे गिरेंगे।
अभिराम,
सरिता पानी पिला उसे, देखो कितना घबरा गया है।
अभिरामा,
सबके सब दूर रहो, कोई मेरे पास नहीं आएगा। बाबा बोलते हैं तब कुछ नहीं बोलते, सब एक जैसे हो। नहीं चाहिए मुझे पानी, कुछ नहीं चाहिए मुझे, खाना भी नहीं, कोई मेरे पास मत आना। मैं माधव भैया को चिट्ठी लिख रहा हूँ।
अरे मत लिख रे बाबा।
क्यों? अन्ना जान लेंगे ना, लेने दो जान।
ऐसा मत बोल रहे तू अभिराम।
आई।
ए निलिया, और एक बाटली ला, जल्दी ला।
अन्ना, आज बड़े जोश में हो, लगता है आज चढ़ नहीं रही है।
हाँ,
<laughs>
सच बताऊं, आज मुझे छाछ नहीं, खून पीने का मन कर रहा है।
अन्ना, क्या हुआ क्या है?
जान ले लूंगा मैं सबके।
शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। क्या हुआ क्या है वो बताओगे?
अरे मैंने मेरे घर में दो मुंह वाले जानवर पाल रखे हैं, मेरे सामने मुंह नहीं खोलते और मेरे पीठ पीछे मेरे विरुद्ध कारस्तानी रचते हैं। बड़ा बेटा गया ना घर छोड़कर, है गया ना, खत्म हो गया उसका विषय, मर गया वो अपने लिए। अरे मैंने कितनी बार समझाया, फिर भी मेरे घर वाले उसे चिट्ठी लिखते हैं, उसकी चिट्ठी आती है। मेरे शब्दों की कोई कीमत ही नहीं। वो मेरे घर का छुटकू, हाँ, वो उसे चिट्ठी लिख रहा था।
अभिराम,
आज पकड़ा उसे मैंने, हाथी तोड़ने वाला था।
हाँ?
फिर से चिट्ठी लिखना तो दूर, किताब उठाने लायक भी नहीं रहता। इस सब के लिए पढ़ा रहा हूं क्या उसे? बाप के खिलाफ चाल चलता है। अरे जान ले लूंगा सबके।
और क्या करोगे? खुद अंदर जाओगे?
अरे मुझे कौन अंदर डालेगा?
शांत हो जाओ। मेरी एक बात मानोगे?
कौन सी बात?
कुछ भी हो अन्ना, तुम्हारा छोटा बेटा कुछ ज्यादा ही होशियार है। अब आज लिखा हुआ पत्र तुम्हें पता चला, पर इससे पहले उसने कितने खत लिखे होंगे ये तुम्हें कहां मालूम?
ये बात तो सही कही तुमने।
इसीलिए सावधान कर रहा हूं, अगर वो यहां रह गया ना तो वो क्या क्या करेगा कुछ बता नहीं सकते। दत्ता के हाथ में तुमने कभी किताब नहीं दी, इसीलिए वो जैसा तुम चाहते हो करता है, पर इसे रोकना मुश्किल है। इसीलिए सावधान कर रहा हूं, यही समय है, उससे गांव से कहीं बाहर भेज दो, नहीं तो तुम्हें धोखा है।
अभिरामा, ए अभिरामा, अभिरामा उठ रे बाबा, कुछ खा ले रे, उठ। अभिरामा, अरे ऐसा क्यों कर रहा है? आई की बात नहीं सुनेगा? अरे ऐसे भूखे पेट नहीं सोते, बुरे बुरे सपने आते हैं। उठ उठ,
आई क्या कह रहे हैं?
देखना उठ ही नहीं रहा है, रो रो कर भूखा ही सो गया।
सुबह का नाश्ता भी नहीं किया रे। पहले उस Vacc ने इसके हाथों अघोरी काम करवाया, वो तो वो कुछ समझता भी नहीं। ये भी आज बहुत चिल्लाए। अरे बड़ा भाई दूर है, भाई से बहुत प्यार करता है, चिट्ठी तो लिखेगा ही ना। इसे क्या समझ है, पर इन्हें कौन समझाएगा?
आई, आजकल में सब शांत हो जाएगा। ऊपर से माधव भैया की चिट्ठी आती है ना, मैं समझाती हूँ अभिराम भैया को।
ठीक है, अब वो तेरी ही बात मानेगा।
मैं इन्हें खाना खिलाती हूँ, आप जाकर खाना खा लीजिए।
अरे बेटा भूखा होते हुए आई के गले से निवाला नहीं उतरेगा रे।
आइए, ऐसा मत कीजिए, आप खाना खाइए, आपको मेरी शपथ है। हाँ
ठीक है, पर तू इसे उठाकर खाना खिला।
हाँ। अभिराम भैया, भैया
अरे सोया है वो, कुछ खाया भी नहीं उसने।
एक दिन भूखा रहने से मर नहीं जाएगा।
अजय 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 क्या हुआ?
क्या चाहिए आपको?
कुछ चाहिए क्या आपको? मैं देती हूँ।
क्या क्या चाहिए?
तेरे उस भगोड़े बेटे की लिखी हुई सारी की सारी चिट्ठियां कहां हैं? क्या पूछ रहा हूं? बताया था ना उससे संबंध नहीं रखना, फिर भी ये उसे चिट्ठी लिखता था। उसकी चिट्ठियां आती रहीं और तुम सब मुझसे वो सब छिपाते रहे। उसी समय घर से निकाल दिया होता तो ये नौबत नहीं आती।
अजय, अजय सोया है वो।
उठ, उसके बाद नींद उठ जाएगी।
अजय
उठ। भाई से बहुत प्यार करता है ना, वो तो गया, और तेरी जान लेते समय मैं ज्यादा सोचूंगा नहीं। बोल कहां है वो चिट्ठियां? हम्म, कहां है वो चिट्ठी? कहां है?
अजय आप, अजय,
आई,
बाबा,
अजय ऐसा मत कीजिए ना।
ये क्या है? क्या है ये चिट्ठी? इतने दिन मुझसे छिपाकर मेरे ही घर में ये सब करते आए। तुझे पढ़ाया, उसका ये फायदा उठाया तूने। फाड़ दूंगा सारी किताबें, जला दूंगा सब। समय आने पर तुम लोगों को भी जला दूंगा। आ इधर,
अभिराम,
इधर आ।
बाबा, मैं समझाता उसे।
ए, इधर आ कहा ना।
अभिराम,
छोड़ उसे।
पर आप कुछ करिए मत उसको।
इधर आ।
अजय,
बहुत चर्बी चढ़ गई है ना? हाँ, सारी चर्बी निकालता हूं तेरी। इसकी बैग भरो, ये इस घर में नहीं रहेगा। कल के कल ये बोर्डिंग जाएगा।
अजय।